तो जब हम सेक्स डिटर्मिनेशन की बात करते हैं तो अलग अलग स्पीशीज में इसका मैकेनिज्म डिफरेंट होता है। कुछ में ये नॉन जेनेटिकली डिटरमाइन होता है और कुछ में जेनेटिकली। अगर हम नॉन जेनेटिकली की बात करें, यानी इनमें जीन्स का कोई रोल नहीं है सेक्स डिटरमाइन करने में, तो फिर कैसे हो रहा है? कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि टर्टल्स, एलिगेटर्स, क्रोकोडाइल, इनमें इन्वायरमेंटल क्यूज यानी कि फर्टिलाइज्ड एग किस टेम्परेचर में रखा गया है, इस पे डिपेंड करता है कि उनमें से जो एनिमल निकलेगा वो मेल होगा या फिर फीमेल। स्नेल्स की अगर हम बात करें तो उनमें एक ही इंडिविजुअल में मेल और फीमेल दोनों ही सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं और सेक्स इनमें चेंज हो जाता है, यानी कभी मेल कभी फीमेल। तो इन दोनों ही केसेस में आप देख सकते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन में जीन्स का कोई रोल नहीं है। लेकिन ह्यूमंस ह्यूमंस में सेक्स जेनेटिकली डिटरमाइन होता है। तो अभी हम उस पूरे प्रोसेस को समझेंगे कि कैसे। देखिए, ये ध्यान से सुनिएगा। जब हम ह्यूमंस की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि ह्यूमन सेल में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि total 23 plus 23 is equal to 46 chromosomes होते हैं। विजुअली अगर इसी चीज को मैं आपको दिखाना चाहूं तो अगर हम एक न्यूक्लियस के अंदर से क्रोमोसोम निकाल के देखें तो फर्स्ट क्रोमोसोम हमने निकाला और ये हमें कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ देखिए, ये फर्स्ट क्रोमोसोम दो के सेट में है, एक ये और एक ये। ऐसे ही सेकंड के भी दो होंगे, थर्ड के भी दो। तो इस तरह से 23 पेयर्स होते हैं हर सेल में। अब इनमें से जो ये लास्ट ट्वेंटी थर्ड पेयर है क्रोमोसोम का, इसको बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम। क्यों? क्योंकि यही क्रोमोसोम सेक्स को डिटरमाइन करते हैं। तो अब हम इसी ट्वेंटी थर्ड पेयर की बात कर लेते हैं। अगर फीमेल है तो उसमें ये ट्वेंटी थर्ड पेयर होता है एक्स एक्स, और अगर मेल है तो एक्स वाई, यानी एक एक्स क्रोमोसोम दोनों में होगा, चाहे मेल हो या फीमेल। और अगर फीमेल है तो उसी के साथ एक एक्स और होगा, इसलिए क्योंकि फीमेल में दोनों क्रोमोसोम एक जैसे होते हैं तो हम कहते हैं कि परफेक्ट पेयर होता है। लेकिन मेल में होता है एक्स वाई क्रोमोसोम। अब ये जो वाई क्रोमोसोम है ये एक्स क्रोमोसोम से छोटा होता है, तो परफेक्ट पेयर नहीं बना। इसलिए मेल में हम कहते हैं कि मिसमैच्ड पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, एक जैसे नहीं है, एक बड़ा है एक छोटा।
अच्छा, अब हम अगर बेबी के सेक्स डिटर्मिनेशन की बात कर रहे हैं तो ये डिसाइड होता है during the fusion of gametes या फर्टिलाइजेशन के वक्त। कैसे? तो उसके प्रोसेस को हम देखते हैं। देखिए, जब भी गैमीट यानी स्पर्म या एग का फॉर्मेशन होता है तो क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं। मतलब इस फीमेल से जब गैमीट यानी एग फॉर्म होगा तो एक बार में दो एग फॉर्म होंगे और दोनों में एक एक एक्स क्रोमोसोम चला जाएगा। वैसे ही जब मेल में स्पर्म फॉर्म होगा तो हाफ स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम जाएगा और हाफ में वाई क्रोमोसोम। अब जब फ्यूजन होगा या फर्टिलाइजेशन होगा तो एग तो हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही कैरी कर रहा है, यानी मेल हो या फीमेल एक एक्स क्रोमोसोम तो आना ही है। लेकिन फर्क कहाँ होता है कि किस स्पर्म के साथ ये एग फ्यूज हो रहा है। अगर ये एग एक्स क्रोमोसोम कैरी करने वाले स्पर्म के साथ फ्यूज हो रहा है तो बेबी का सेक्स फीमेल हो जाएगा, और अगर ये वाई क्रोमोसोम कैरी करने वाले स्पर्म के साथ फ्यूज हो रहा है तो बेबी का सेक्स होगा मेल। तो ह्यूमंस के केस में हम ये कह सकते हैं कि sperm determines the sex of child या फिर father male determines the sex of child. जो चाइल्ड अपने फादर से एक्स क्रोमोसोम कैरी करने वाला स्पर्म इनहेरिट करेगा उसका सेक्स हो जाएगा फीमेल, और जो चाइल्ड वाई क्रोमोसोम इनहेरिट करेगा वो हो जाएगा मेल।